Hello students, welcome to ASIS classes, बच्चों, आज हम लोग solve करेंगे exercise 5.2, ठीक है? Class 10th में exercise कौन सी solve करेंगे हम लोग? 5.2, ठीक है? AP chapter है हमारा, इस exercise के हमने question number first, question number second को solve किया था, बहुत ही अच्छी तरीके से समझा था, ठीक है? आज की class में question number third को solve कर रहे हैं यहां पे, ठीक है? Question number third है क्या है यहां पे? In the following AP, find the missing term in the box, ठीक है? जो हमारे question में missing term है, उनको हमें find करना है, यहां पे देखिए, A1 हमें given है, ठीक है? A1 है, यहां पे क्या है? A2, यहनि A2 find करना है, कौन सा term? Second term find करना है, और यहां पे हमें AP का third term दिया हुआ है, ठीक है? ठीक है, find कैसे करेंगे? Second term, पहले जो हमें given है, उसको note कर लेंगे, तो first term given है, क्या given है? First term, two, ठीक? यह A1 है, यह A2 है, और यह A3 है, मतलब third term, तो A3 कितना given है? यहां पे 26, कितना given है? 26, इसको solve कर लेते हैं, तो A3 is equal to कितना? 26, इसको solve करेंगे, यहां पे कौन सा formula यूज करेंगे? यह A1 is equal to A plus N minus 1 into D, इस formula का use करेंगे, अब N की जगे पे यहां पे क्या है? 3 है, तो क्या बनेगा जाके question, कि A plus जहां पे N होगा, वहां पे क्या put करेंगे? 3 क्योंकि A3 निकाल रहे हैं यहां पे, A plus 3 minus 1, D है, तो D कर देंगे, इसकी value कितनी है? 26, is equal to 26, ठीक है? A3 को solve किया, तो A plus 3 minus 1 into D, is equal to 26 आगया, ठीक, अब यहां पे देखेंगे A, A यानि first term, first term कितना है बच्चों यहां पे? 2, तो 2 को note कर दू, plus 3 minus 1 करेंगे, तो 2D is equal to 26, कितना आगया? 26, ठीक है? यहां से आपको क्या करना है? 2 को उधर ले जाएए, तो minus का होगा, तो 2D is equal to 26, minus 2, 2D is equal to कितना आजाएगा? 24, ठीक, तो D is equal to कितना आया है यहां से? D is equal to 24 by 2, इसको कैंसिल करेंगे, 2, 1, 2, 2, 2, 4, मतलब D is equal to कितना आगया? 12, D is equal to आगया 12, और first term हमें given है, तो हम बहुत ही आसानी से क्या कर सकते हैं यहां पे? आगया, A2 निकाल सकते हैं, भाई यह क्या है हमारा? A1, यह A2 और यह A3, ठीक है? A2 निकाल यह, तो A2 is equal to कितना? A plus D, A2 is equal to क्या होता है? A plus D, ठीक, तो A2 is equal to, A कितना? A कितना है, first term? 2, plus D कितना find क्या भी हमने? 12, 12 नोट कर दिए, A2 is equal to, add करेंगे तो 14 आजाएगा, कितना है? 14, ठीक है? तो A2 कितना आएगा? 14, तो आप यहाँ पे fill कर दिए, यहाँ पे क्या fill करना है? 14, ठीक है? और यह इस question का बिलकुल right answer हो जाएगा, इसके बाद इसका second question solve करेंगे, इसके बाद दिखिए question number 3 का second part है, ठीक है? हमें find करना है यहाँ पे first term, और कौन सा? third term, ठीक है? यह हमारा A A1 है, यह A2 है, यह A3 है और A4 है, ठीक है? कैसे solve करेंगे? तो यहाँ पे जो term हमें given है, उनको note कर लेते हैं, यह हमारा A1 है, हम लिख दे रहें समझने के लिए, यह A2 और यह A3, यह A4, ठीक है? यहाँ पे कौन कौन से term हमें given है, यह देखिएगा, तो A2 given है कितना 13, और A4 given है कितना 3, ठीक है? नोट कर लीजे, क्या given है A2, is equal to कितना 13, और क्या given है यहाँ पे देखिए, A4 is equal to 3, ठीक है? इसको solve करते हैं, कैसे solve करेंगे, किस formula से? तो देखिए, A1 is equal to A plus N minus 1 into D का formula लगाएगे, अब यहाँ पे N है, तो यहाँ पर भी N आ गया, यहाँ पे हम solve करेंगे A2 को, तो जहाँ पे N, N होगा, वहाँ पे कितना आ जाएगा? 2, ठीक है? कैसे solve करेंगे, ध्यान से समझेगा question को, ठीक? तो A2 सबसे पहले, A2 is equal to कितना दिया हुआ है? 3, कितना दिया हुआ है? सॉरी, 13 दिया हुआ है, ठीक? A4 दिया हुआ है, 3, तो अब यहाँ पे N होगा formula में, वहाँ पे 2 रखेंगे, ठीक है? तो 2 minus 1 into D is equal to कितना? 13 है, तो 13 कर देगा, ठीक है? तो A plus 2 minus 1 करेंगे, 1, 1 D आ गया, मतलब D is equal to 13, यहाँ से आप A की value निकाल लीजे, तो A is equal to 13 minus D हो जाएगा, इसको लिटकर लीजे equation first, इसको लिटकर लीजे equation first ठीक है? ऐसे ही आपको क्या solve करना है? A4 is equal to 3 को solve कर लेना है, तो A4 is equal to 3, जब solve करेंगे इसे तो कितना आएगा? A plus 4 minus 1 into D हो जाएगा, is equal to 3, ठीक है? किस formula से? A N के formula से, ठीक है? अब A plus, यहाँ पे कितना आजाएगा? 3D is equal to 3, ठीक है? A की value रखेंगे यहाँ पे, A कितना है? 13 minus D, यहाँ पे रख दीजिए, 13 minus D plus 3D is equal to 3, ठीक है? आगे solve करेंगे, तो क्या बनेगा जाके? 13 को ऐसे ही note कर लो, ठीक, minus का D plus का 3D, तो plus का 2D आजाएगा यहाँ से, is equal to किसके? 3 के, ठीक है? ठीक है? तो 13, 13, 13 को उधर भेज दीजिए, ठीक है? तो इधर कितना बचा? 2D is equal to 3, minus 13, तो 2D is equal to कितना आजाएगा यहाँ से? minus का 10, तो D is equal to कितना? minus का 10 by 2, 2, 5 जैर 10, तो D is equal to कितना आजाएगा? minus का 5, कितना आजाएगा? minus का 5, यहाँ तक समझ में आजाएगा? यहाँ तक note कर लीजे, यहाँ तक note कर लीजे, ठीक, D कितना आजाएगा? minus का 5, ठीक, अब हमें find क्या करना है? first time, A1 और A3 find करना है, ठीक है? अब A की value निकालने के लिए हम क्या करेंगे? यहाँ से equation first में रखेंगे, ठीक, first में रख दीजिए, या फिर क्या करेंगे हमें D की value, पता है ना यहाँ पे? ठीक, और दीखें, D कैसे निकालते हैं, किस formula से, कि D is equal to A2 minus A1, A1 क्या है? first time, उसको A भी कह सकते हैं, ठीक है? first time, अब A को इधर ले जाएगे, क्योंकि हमें first time find करना है, तो A को इधर ले आईए, तो minus का A इधर प्लस हो जाएगा, और इधर A2, D को इधर ले जाएगे, तो minus का D, तो A is equal to, क्या A2 में find है, बिल्कुल find है, यहाँ पर दीखेंगा, 13 है, और minus, minus, D कितना है, minus का 5, तो minus का 5 कर दीजे, minus minus यह plus हो जाएगा, तो A is equal to 13 plus 5, add करेंगे, तो A is equal to कितना आए गया, 18, first time कितना मिला हमें, first time कितना आ गया, यहाँ पर, 18, ठिक, यहाँ बात समझ में आ गए, अब हमें क्या निकालना है, A3, तो A3 कैसे निकालते हैं, A2 plus D, A2 plus D, ठिक, तो A3 is equal to कितना आ जाएगा, A2, A2 कहाँ पर दिखेगा, A2 यह है, कितना, 13, प्लस, D कितना है, माइनस का 5, तो माइनस का 5 कर दीजिए, ठिक, यहाँ तक समझ में आ गया, कैसे निकाला, इतना नोट कर लिजिए, ठिक है, इतना नोट कर लिजिए, ठिक, देखिए, A3 is equal to कितना, 13 माइनस 5 आ जाएगा, तो A3 is equal to कितना, 8, 13 माइनस 5 करेंगे, तो 8 आ जाएगा, ठिक, तो A कितना हमने निकाला, यहाँ पर दीखिएगा, 18, तो यहाँ पर fill कर दीजिए, 18, और A3 कितना find किया, 8, तो यहाँ पर आपको fill कर देना है, 8, ठिक है, जो हमारे missing term थे हमने find कर लिए, ठिक, तो यह आ जाएगा इस question का answer, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसी का third part देखेंगे, ठिक है, यह समझ में आ गया होगा, इसका third part देखिए, कैसे solve करेंगे, note कर लिजिए, अब आगे देखते हैं, ठिक है, question number 3 का third part, इसमें भी हमें missing term find करना है, ठिक है, जो value हमें given है, उनको note कर लेते हैं, जैसे कि a1 हमें given है, यह a1 है हमारा, यह फर्स्ट term, a, यह हमारा a2 है, यह a3, यह a4, a given है, a is equal to कितना 5, यह given है, ठिक, a4 भी हमें given है, a4 कितना है, 9 right, 1 by 2, ठिक है, mixed fraction में given है, ठिक है, तो इसको simple fraction में लाते हैं, तो a4 is equal to कितना, 2 nines are 18, 18 में 1 add करेंगे कितना, 19, 19 by 2, a4 कितना है, 19 by 4, इसको solve कर दीजे, ठिक है, किस formula से, n वाले formula से, तो a4 is equal to 19 by 2, यह given है, यहाँ पर दीखे, a4, तो a plus कितना आ जाएगा, 4 minus 1 into d, किस formula से, n is equal to a plus n minus 1 into d, ठिक, is equal to कितना, 19 by 2, ठिक है, a कितना है, 5 है, यहाँ पर, प्लस, इसको solve करेंगे, तो 3d होगा, is equal to 19 by 2, 5 को उधर ले जाएगे, तो 3d is equal to 19 by 2, minus का 5 हो जाएगा, क्योंकि plus का इधर है, उधर जाएगा, minus का होगा, ठिक है, आगे देखिए, 3d is equal to, cross multiply करिए, तो कितना बनेगा, 19 minus 10, और अपन में 2, तो 3d is equal to कितना आ गया, 9 by 2, तो d is equal to कितना, 9 by 2 into 3, ठिक है, इसको cancel करेंगे, 3 by 3, 3, 3, 3, 9, तो d is equal to 3 by 2, d is equal to कितना आ गया, 3 by 2, ठीक है, इसके बाद a2 निकालेंगे आप़े, a2 निकालने के लिए, क्या करेंगे, तो a2 कैसे निकालते हैं, a plus d करके, a की value कितनी given है, बच्चो, a की value, a की जो value है, first term, 5 है, plus d कितना है, common difference, 3 by 2, solve करेंगे कैसे, cross multiplication, multiply करके, ठीक है, तो 2 5s are 10, plus 3 upon 2, कितना आ गया, 13 by 2, ठीक है, a2 कैसे निकला, ये समझ में आ गया हमने, a2 कैसे निकाला, ये समझ में आ गया होगा, यहां तो note कर लिजिए, ठीक, अब यहां पर हमें mixed fraction में given था, तो इसको mixed fraction में लिख लेते हैं, तो जब mixed fraction में लिखेंगे, तो कितना आ जाएगा, 6 right, 1 by 2, देख लिजे, 2, 6, 0, 12, और 13, 13 by 2 आ जाएगा, ये हमारा mixed fraction में निकला आएगा, चिक है, इसके बाद आपको क्या करना है, a3 भी find करना है, a2 निकाला तो कितना आ गया, 6 right, 1 by 2, तो यहां पर fill कर दीजे, 6 right, 1 by 2, तो ठीक, a3 भी निकाल लेते हैं, a3 is equal to a2 plus t, a3 is equal to, a2 कितना है, देखे, 13 by 2, plus, और यहां पर देखेंगे कितना d, d कितना था भी, d था यहां पर, 3 by 2, LCM कितना मिला यहां से, 2, add कर दीजे, 13 plus 3, तो a3 is equal to कितना, 16 by 2, cancel करेंगे तो eta जाएगा, a3 कितना आ गया है, यहां से, 8, ठीक है, तो यहां पर हम fill करेंगे, 8, हमें a2 और a3 find करना था, जो किम ने find किया है, a2 कितना आया, 6 right, 1 by 2, और a3 आ गया है, 8, ठीक है, तो यह इस question का बिल्कुर right answer हो जाएगा, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसी का fourth part solve करेंगे, इसके बाद हम क्या करेंगे, question number 3 का fourth part solve करेंगे, ठीक है, यहां पर दीखे किया find करना है, कौन सा term find करना है, और कौन सा term हमें given है, तो यहां पर first term हमें given है, ठीक है और यह क्या है A2, A3, A4, A5, A6 मतलब 6 term हमें given है ठीक है A is equal to कितना? minus का 4 ठीक यह क्या है A2, यह है A3, यह है 4, A4, A5, A6 और क्या given है? A6 is equal to 6 यह भी given है सबसे पहले हम इसको solve करेंगे A6 is equal to 6 AN का formula क्या होता है? AN is equal to A plus N minus 1 into D अब यहाँ पर AN निकाल रहे है तो यहाँ पर N minus 1 into D है यहाँ पर A6 है तो N की जगर पर क्या हो जाएगा? 6 हो जाएगा जहाँ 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 पर N होगा formula में वहाँ वहाँ पर 6 हो जाएगा तो क्या बनेगा? A plus 6 minus 1 into D is equal to 6 first term कितना है? minus का 4 plus यह कितना हो जाएगा? 5D is equal to 6 minus का 4 उधर जाएगा plus का हो जाएगा तो 5D is equal to 6 plus 4 तो 5D is equal to कितना आज गया? 10 आ गया तो D is equal to 10 by 5 इसको cancel करेंगे तो 2 आ जाएगा D is equal to 2 common difference कितना है? 2 और first term हम दिखिए हमें given है पहले से ठीक है? यहां तक समझ में आ गया कैसे निकाला D? ठीक? अब इसके बाद A2 निकालिए A2 कैसे निकालते हैं? A plus D करके ठीक? A कितना है? A बच्चो हो है यहाँ पे minus का 4 plus D कितना find किया भी हमने 2 तो solve कर दीजे तो minus का 2 कितना है? minus का 2 A2 कितना है? minus का 2 तो यहाँ पे minus का 2 fill कर दीजे ठीक? A3 निकाल लीजे A3 कैसे निकालेंगे? A2 plus D तो A3 is equal to A2 कितना है? minus का 2 plus D कितना है? plus का 2 तो minus का 2 plus का 2 0 कितना आ गया? 0 तो A3 कितना है यहाँ पे? 0 हो गया इसके बाद A4 निकालेंगे A4 कैसे निकालेंगे? A3 plus D करके अब यहाँ पे बच्चो A3 कितना है? अभी निकाला हमने 0 और common difference यानि D कितना निकाला? 2 तो 2 कर दीजे तो A4 कितना आया? यहाँ से 2 तो यहाँ पे कितना फिल करेंगे? 2 ठीक? अब A5 निकालेंगे A5 कैसे निकालेंगे? A4 plus D A4 कितना है? 2 plus D भी कितना है? common difference 2 add कर दीजे 4 A5 भी कितना आ गया? 4 से इसके बाद हम क्या करेंगे? इसके आगे का question solve करेंगे यानि इसी का 5th part आगे दिखिएगा question number 3 का 5th part है यहाँ पे ठीक है? हमें first term find करना है second given है, third, fourth, fifth find करना है ठीक है? उसके बाद 6 term भी हमें given है ठीक? तो यहाँ पे A2 हमें given है 38, ठीक? यह A3 है, यह A4 और A5 A6 being given है A6 is equal to minus का 22 ठीक? इसको solve कर लेंगे सबसे पहले, ठीक? इन दोनों को solve कर लेते हैं ठीक? किस formula से कौन सा formula यूज करेंगे? A is equal to A plus N minus 1 into D का, ठीक है? कैसे solve करेंगे? ध्यान से देखेगा तो A2 is equal to 38 given है, यहाँ पे आपको करना क्या है यहाँ पे? कि A N का formula लगा देना है तो जहाँ पे N होगा, वहाँ पे 2 fill कर देंगे तो A plus 2 minus 1 into D is equal to 38 होगा, ठीक? इसके बाद आपको क्या करना है कि A plus 2 minus 1 कर देना है, यानि D आ जाएगा is equal to 30 यहाँ से A की value निकाल लिए तो A is equal to 38 minus D इसको equation first लिजिए इसके बाद आप लिजिए A6 is equal to minus का 22 इसको भी solve कर देजिए तो यहाँ पर भी A N का formula लगाना है A plus, यहाँ पर N होगा वहाँ पर 6 minus 1 कर देना है into D is equal to minus का 22 आपको A की value यहाँ फिल कर देना है A की value यह है 38 minus D plus इसको solve करेंगे तो 5D is equal to minus का 22 ठीक? यहाँ पर दिखेगा 38 को उधर ले जाए 38 plus का है? उधर जाएगा minus का होगा और यहाँ पर इसको solve कर दें minus का D plus का 5D, तो 4D is equal to minus का 22 minus का 38 इनको add करिए तो 4D is equal to, add करेंगे 8 और 2, 10 का 0, carry 1 2, और 3, 5 और 1, 6 और वो भी minus का, तो D is equal to कितना minus का 60 upon 4, cancel करेंगे तो 15 और यहाँ तक समझ में आ गया, इसके बाद आपको क्या करना है? कि A find करना है, ठीक, A, निकालने के लिए equation first में D की value रख दीजिए, तो यहाँ पर दिखिए, A is equal to equation first यह है न, यहाँ लिख लीजिए equation first equation first को note करेंगे, A is equal to 38 और minus D, D की value direct put कर दें, तो minus का 15 तो A is equal to 38, ठीक, और minus minus plus का 15, add कर दीजिए, तो कितना आएगा, 8 और 5 कितना हो जाएगा? 13, 3, 1 क्यारी, ठीक, 3, और 1, 4, और 1, 5, यहाँ एगा, 53, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, 53, फिल कर देना है, यहाँ, A कितना आएगा, first time, 53, यहाँ तक note कर लीजिए, ठीक है? ठीक, A कितना है, 53, इसके बाद आपको क्या करना है, A2 तो में given है, A3 निकाल लीजिए, A3 is equal to कितना, A2 प्लस D करके, A3 is equal to कितना, A2 कितना है, यहाँ पे, 38, प्लस, D कितना है, minus का 15, तो minus का 15, देखो, यहाँ पे हमने निकाल के रखा हुआ है, तो A3 is equal to 38, प्लस, माइनस, माइनस का 15 आ जाएगा, ठीक, तो A3 is equal to कितना आ गया, minus कर दीजिए, 8 से 5 जाएगे, तो कितना बचा यहाँ से, 3, और यहाँ पे 2 आ जाएगा, यहाँ ए 3, 23, तो आपको यहाँ पे 23 फिल कर देना, इसके बाद क्या करना है, आपको A4 निकालना और A5 निकालना है, कितना निकालना है, A4 और A5, ठीक है, क्या निकालना है, A4, A4 कैसे निकालते हैं, A3 प्लस, D, ठीक है, ऐसे हम निकालेंगे, इससे निकालेंगे, A4, और फिर A5 भी आप लोग निकालना जानते हैं न, अभी हमने बताया था, कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो A4 और A5 दोनों निकाल के क्या करना है आपको comment करना है कि इसका answer कितना है ठीक है अगर नहीं निकाल पाते हैं तो कल के class में बता दिया जाएगा वैसे तो आप लोग निकाल लेंगे क्योंकि हमने ऐसे कई सारे question बता दिये है तो आज के लिए बस इतना ही thank you for this class